तो बेटा देखो, कल Vectors पढ़ रहे थे, तो Vectors का ही टॉपिक आगे बढ़ाना हमने। तो बेटा देखो, कल मैंने ना आपको Triangle Law Vector Addition बताया था, Triangle Law. तो Triangle Law के बारे में हमने कुछ डिस्कशन किया कल। देखो Triangle Law किस लिए था, किस काम आता है बेसिकली, हमने आपको बताया था भी Triangle Law जो है वो दो Vectors का रिजल्टेंट निकालने के काम आता है। दो Vectors का रिजल्टेंट निकालना तो Triangle Law से आप रिजल्टेंट निकाल सकते हैं। और हमने उसका आंसर बता दिया था, R is equal to one two A square plus B square plus two A B cos theta. ठीक, ये रिजल्टेंट हमने निकाला था बाय यूजिंग Triangle Law, उसकी स्टेटमेंट हमने बता दी थी। ऐसा कुछ बनाया था, मैं थोड़ा सा रिमाइंड करवा रहा हूं, हो सकता कोई बच्चा नया हो। जैसे एक वेक्टर ए बनाया था मैंने, एक वेक्टर बी, और ओपी ओ क्यू जो था वो रिजल्टेंट था। ओ क्यू ए और बी का रिजल्टेंट था। रिजल्टेंट हमने लिखा था R is equal to vector A plus vector B. अच्छा देखो, जब ये रिजल्टेंट इस फॉर्म में लिखो ना तो एरो बहुत इंपॉर्टेंट है, एरो जरूर लगानी है। अगर आपने इसको बगैर एरो लिख दिया तो गलत माना जाएगा फिर वो बगैर एरो लिख दिया तो। अच्छा, इसको हम यूं भी कर सकते हैं ना, O Q, O Q is equal to OP plus P Q, O Q is equal to OP plus P Q. ठीक, तो ये था आपका। तो कल हमने ये चीज हमने करवा दी थी। लेकिन देखो Vectors का रिजल्टेंट निकालने का दो तरीके हैं। एक तो रिजल्टेंट निकालने के लिए कल बताया बता दिया कि भाई आप रिजल्टेंट कैलकुलेट कर सकते हैं बाय यूजिंग Triangle Law. लेकिन यही रिजल्टेंट निकालने का एक और मेथड है, सेम यही रिजल्टेंट निकालने के लिए एक मेथड और है आपके पास, सेम आंसर आएगा। काम भी है कि ये दो Vectors का रिजल्टेंट निकालना, बट उसको अलग ला, ला से डिफाइन किया जाता है, वो भी हमें सीखना होगा। काम तो वही होगा, रिजल्ट भी सेम आना, ध्यान रखना। लेकिन दो वेक्टर का रिजल्टेंट एक तो Triangle Law से निकालते हैं और एक लॉ है Parallelogram Law, Parallelogram Law. तो आज हम डिस्कस करेंगे पहले Parallelogram Law क्या है। आंसर तो वही आएगा, लेकिन हमें ये लॉ सीखना पड़ेगा भाई ये लॉ है क्या और इसको यूज करते हैं हम फिर आगे चल गए। तो Parallelogram Law पहले तो आपसे पूछते हैं किस काम आता है, तो आप कहते हैं भी जैसे हमने दो Vectors का रिजल्टेंट Triangle Law से निकाला है, वैसे ही दो Vectors का रिजल्टेंट Parallelogram Law से भी निकाला जा सकता है। वही आंसर यहां से भी निकाला जा सकता है जो आंसर आपने वहां से निकाला। तो दोनों का पर्पज एक ही है, to calculate the resultant of two vectors. तो फिर आपसे पूछेंगे what is the meaning of parallelogram law, parallelogram law का मीनिंग क्या है। तो आज हम इसको सीखेंगे Parallelogram Law क्या है, इससे रिजल्टेंट दोबारा निकालेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे हम। दोनों ही लॉ इंपॉर्टेंट हैं। क्लास के पेपर में डेरिवेशन कभी Parallelogram Law से पूछ लेगा, कभी आपसे Triangle Law से पूछ लेगा। तो दोनों रिजल्ट तो एक ही है, बट आपकी जो डायग्राम वगैरह बनेंगी, लैंग्वेज जो यूज होगी थोड़ी सी अलग होगी। तो कोई भी लॉ आपसे क्लास के पेपर में पूछा जा सकता है, कंपटीशन के लिए कोई ज्यादा फर्क नहीं है, रिजल्ट तो एक ही आना है।
चलो पहले मैं इसकी स्टेटमेंट बताता हूं। तो बेटा इसकी स्टेटमेंट बताने से पहले मैं एक पैरेललोग्राम बना लेता हूं। एक पैरेललोग्राम कंप्लीट करो पहले तो आप। मैं उम्मीद करता हूं कि पैरेललोग्राम के बारे में आपको पता है कि इसकी दोनों आमने सामने की साइडें पैरेलल होंगी और इक्वल होंगी। आमने साइड सामने की साइडें पैरेलल और इक्वल होंगी। तो ये है मान लो ओ पी क्यू एस, एक पैरेललोग्राम बना ली मैंने। अब इस लॉ का मतलब क्या है? मैंने कहा भाई आपको भी Parallelogram Law से भी आप दो Vectors का रिजल्टेंट ही कैलकुलेट करते हैं, इससे भी आपको रिजल्टेंट ही निकालना होता है। बट इसकी स्टेटमेंट Triangle Law से तो अलग होगी, जब दो अलग अलग इंडिपेंडेंट लॉ हैं तो न, स-, अ, काम बेसिक एक ही हो, लेकिन स्टेटमेंट थोड़ी अलग होगी, रिजल्ट तो सेम आएगा। तो Parallelogram Law क्या कहता है, इसकी स्टेटमेंट क्या है? जैसे मान लो आपको कहा भाई दो वेक्टर उनका रिजल्टेंट निकालो, तो आप क्या करेंगे, जो दो वेक्टर जिनका आपको रिजल्टेंट निकालना है ना, आप उनमें से एक वेक्टर को इसकी एक साइड के द्वारा रिप्रेजेंट कर देंगे। जैसे मान लीजिए मैंने एक वेक्टर ओपी साइड के द्वारा रिप्रेजेंट कर दिया, लेट यह है ए वेक्टर। दूसरा वेक्टर मैं ओ एस साइड के द्वारा रिप्रेजेंट कर देता हूं, दूसरा वेक्टर मैं यहां रिप्रेजेंट कर देता हूं। मेरे को ए और बी का रिजल्टेंट निकालने के लिए कहा गया, एक वेक्टर मैंने एक साइड से रिप्रेजेंट कर दिया, दूसरा वेक्टर दूसरी एडजेसेंट साइड से रिप्रेजेंट कर दिया, दूसरी एडजेसेंट साइड से जो सेम पॉइंट से स्टार्ट हो रही है। ये वेक्टर ओ ए भी ओ से स्टार्ट हो रहा है, बी भी ओ से स्टार्ट हो रहा है। मैं पैरेललोग्राम का मीनिंग बता रहा हूं आपको पहले। अब जैसे आपको बोला भाई ये ए और बी दो वेक्टर है, इनका रिजल्टेंट निकालना था, तो ये लॉ कहता है कि जिनका आप रिजल्टेंट निकालना चाहते हो उनको एक पैरेललोग्राम की दो एडजेसेंट साइड्स के द्वारा रिप्रेजेंट कर दो। अगर आप ऐसा रिप्रेजेंट कर देते हैं, ए यहां कर दिया, बी यहां कर दिया, तो according to parallelogram law, according to parallelogram law, इस पैरेललोग्राम का ये जो डायगोनल होगा, ओ क्यू जो डायगोनल होगा, ये डायगोनल इन दोनों वेक्टर के रिजल्टेंट को रिप्रेजेंट करेगा। According to this law, O Q जो डायगोनल है, जो वहीं से स्टार्ट हो रहा है जहां से दोनों वेक्टर स्टार्ट हो रहे हैं, तो this O Q diagonal will represent the resultant of A and B. ये ओ क्यू ए और बी के रिजल्टेंट को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये इसका मीनिंग हो गया मैथमेटिकली कि भी दो वेक्टर उनको आपने दो साइड्स के द्वारा रिप्रेजेंट किया है, एडजेसेंट साइड्स होनी चाहिए पैरेललोग्राम की। तो ये लॉ कहता है कि ये जो डायगोनल जहां से ये दो वेक्टर स्टार्ट हो रहे हैं, जहां से ए और बी दोनों वेक्टर स्टार्ट हो रहे हैं, वहीं से स्टार्ट होने वाला डायगोनल इन दोनों के रिजल्टेंट के बराबर होता है या इन दोनों के रिजल्टेंट को रिप्रेजेंट करता है। ये इस लॉ का मतलब है, लिखवाऊंगा भी तो मीनिंग समझा रहा हूं। तो दोनों वेक्टर रिप्रेजेंट कर दो, डायगोनल को रिजल्टेंट बोल दो, ये है मोटे तौर पर मतलब। दो वेक्टर एडजेसेंट साइड से रिप्रेजेंट कर दिए, diagonal will represent the resultant. अब हमारा काम है ये रिजल्टेंट निकालना। उसके लिए मुझे Vectors के, देखो जब भी Vectors की बात करोगे ना तो Vectors के बीच का एंगल जरूर पता होना चाहिए हमें। जब तक Vectors के बीच का एंगल नहीं पता होता तो Vectors से रिलेटेड कैलकुलेशन नहीं कर सकते आप। तो भाई मैं ये मान लेता हूं कि इन Vectors के बीच का एंगल है थीटा, इन Vectors के बीच का एंगल थीटा है। अब ये देखो, देखो जो लॉ है वो जो लॉ है वो आपको उसी फॉर्म में याद करना होता है। एक बच्चा पूछ रहा है कि भी दूसरा जो वेक्टर है पीएस जो है वो रिजल्टेंट को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता क्या? नहीं कर सकता भाई, पीएस रिजल्टेंट को रिप्रेजेंट नहीं करेगा। Parallelogram Law के अकॉर्डिंग ओ क्यू ही रिजल्टेंट को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये ना तो मैं चेंज, लॉ में तो है ना, लॉ में आप ये नहीं कह सकते इसमें ऐसा क्यों नहीं, ऐसा क्यों नहीं। लॉ आपको याद रखना होता है और फिर आके उसको अप्लाई करना होता है। जो लॉ है वो लॉ है, वो आपको एज इट इज याद करना होता है बेटे। उसको ये नहीं कह सकते इसमें ये क्यों, ये क्यों। लॉ का मतलब ही है कि you have to follow that. तो चलो इसकी स्टेटमेंट लिखो, फिर मैं इसको रिजल्टेंट को निकालता हूं। ये तो मीनिंग समझाया मैंने, लिख लो स्टेटमेंट एक बार। स्टेटमेंट भी देखो, क्लास के पेपर में तो भाई डेरिवेशन भी, रिजल्ट भी, सब कुछ इंपॉर्टेंट है। कंपटीशन में अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। कंपटीशन में तो देखो फिजिक्स में मैं, मेरा अगर पर्सनल पूछो ना तो पर्सनल तो मैं ये कहता हूं भाई आपको अगर कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं, अंडरस्टैंडिंग है टॉपिक की, तो ज्यादा फायदेमंद वो है। बाकी वर्ड टू वर्ड याद करना अपनी क्लास के जो सब्जेक्टिव पेपर उसके लिए जरूरी होता है, इसलिए बताना पड़ता है। वरना मैं तो ये मानता हूं कि समझो चीजों को, या तो अपने आप हो जाती हैं या तो प्रैक्टिस से अपने आप ही हो जाती हैं। तो लिखिए स्टेटमेंट, लिखिए <clears throat> लिखिए स्टेटमेंट आप लिखिए, according to parallelogram law, according to parallelogram law, according to parallelogram law, if two vectors acting at a point at the same time, if two vectors acting at a point at the same time are represented by, are represented by, if two vectors acting at a point at the same time are represented by two adjacent sides of the parallelogram, two adjacent sides of the parallelogram, then their resultant, then their resultant will be represented by diagonal of the parallelogram, then their resultant will be represented by diagonal of the parallelogram, which is, which is starting from, which is starting from same initial point, which is starting from same initial point from where the two vectors are starting, from where the two vectors are starting.
मैं दोबारा बोलता हूं, ध्यान से सुनना, इंपॉर्टेंट है क्लास के लिए, तो बिल्कुल वर्ड टू वर्ड लिखना ही पड़ता है आपको, अंडरस्टैंडिंग तो अलग बात है, वो तो कंपटीशन के लिए जरूरी है, कॉन्सेप्ट्स तो कॉन्सेप्ट तो स्ट्रॉन्ग करना ही है आपने, लेकिन लिखना भी है। दोबारा सुन लो, according to parallelogram law, if two vectors acting at a point at the same time, if two vectors acting at a point at the same time are represented by, are represented by two sides of the two adjacent sides of the parallelogram, two adjacent sides of the parallelogram, then their resultant will be represented by, then their resultant will be represented by diagonal of the parallelogram, then their resultant will be represented by diagonal of the parallelogram, which is starting from same initial point, which is starting from same initial point from where the two vectors are starting. मोटे तौर पे क्या मतलब हुआ कि दो Vectors हैं, उनका, उनको अगर आपने दो एडजेसेंट साइड से दिखा दिया तो उनका जो रिजल्टेंट है उस पैरेललोग्राम के डायगोनल के बराबर होगा, जो डायगोनल उसी पॉइंट से स्टार्ट हो जहां से दो डायगोनल, दोनों वेक्टर स्टार्ट हो रहे हैं। मतलब ओ पॉइंट से स्टार्ट होने वाला डायगोनल ही रिजल्टेंट होगा। डायगोनल तो दो हैं लेकिन रिजल्टेंट वो होगा जो वहीं से स्टार्ट होगा जहां से दोनों वेक्टर स्टार्ट हो। जैसे इस डायग्राम में दोनों वेक्टर ओ पॉइंट से स्टार्ट हो रहे हैं तो O Q is the resultant, P S can not be the resultant, O Q is the resultant. This is the meaning of parallelogram law. अब मैं इसकी डेरिवेशन करता हूं। डेरिवेशन देखो भाई, देखो मैंने ए और बी के बीच में एंगल मान लिया थीटा, ए और बी के बीच में मैंने एंगल माना थीटा। अभी बताओ, मैंने कल आपको एक इक्वल Vectors के बारे में बताया था। इक्वल वेक्टर मैंने कहा जो इक्वल हो और पैरेलल हो, इक्वल हो और सेम डायरेक्शन में हो, इक्वल हो मैग्नीट्यूड में और सेम डायरेक्शन में हो, वो इक्वल वेक्टर है। अब उसका मैं एक यूज कर लेता हूं। देखो ये आपके पास ओ एस बी वेक्टर के बराबर है, ओ एस बी वेक्टर के बराबर है। तो ये देखो ओ एस और पी क्यू इक्वल है, ओ एस और पी क्यू इक्वल है भाई पैरेललोग्राम में, ये सबको पता है ये चीज। ओ एस और पी क्यू इक्वल है। तो अगर ये बी वेक्टर है, अगर ये बी वेक्टर है तो इसका मतलब ये भी बी वेक्टर होगा। अगर मैं एक वेक्टर पी से क्यू बना दूं, एक वेक्टर बना दिया मैंने डेरिवेशन करने के लिए पी से क्यू, हमने तो यहां था लेकिन डेरिवेशन में इसकी जरूरत पड़ेगी मैंने, तो इसके बराबर एक वेक्टर यहां बना लिया, तो ये बी वेक्टर, तो ये वेक्टर भी बी वेक्टर ही होगा आपका। तो मैंने यहां बी, ओ, पी से क्यू एक वेक्टर बनाया। अब ये देखो ये एंगल थीटा है, मैं इस लाइन को आगे बढ़ाऊंगा तो ये एंगल भी थीटा होगा। देखो Triangle Law और पैरेललोग्राम की स्टेटमेंट में और डायग्राम में फर्क है, बाकी सारे स्टेप यूं के यूं। अब वही चीज रिपीट होगी जो कल हमने करवाई थी, यूं क्यों कल की वाली चीज रिपीट होगी, डेरिवेशन का तरीका वही है। बस ये वेक्टर बी यहां था, मैंने इसके इक्वल और पैरेलल वेक्टर यहां बना लिया, इसको भी बी वेक्टर बोल दिया। इसके बाद सारा काम सेम, ये एंगल थीटा, ये थीटा कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से। अब यहां से परपेंडिकुलर डाल दो, मान लो एन पॉइंट पे मिला परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर मिला एन पॉइंट पर। अब मैं कह रहा हूं आगे का काम तो जो कल वाला है वही है, रिपीट होगा, वही आंसर भी आएगा। स्टेटमेंट अलग थी, डायग्राम अलग थी, इतना ये डिफरेंस था, बाकी कोई चीज डिफरेंस नहीं है। तो मैं ट्रायंगल लेता हूं, पी एन क्यू, इससे मैं निकालूंगा कॉस थीटा। कॉस थीटा होगा बेस बाय हाइपोटेन्यूज, यहां से पी एन की वैल्यू आएगी B cos theta, P N की वैल्यू बी कॉस थीटा। यही काम कल भी किया था हमने, इसी से मैं निकालता हूं साइन थीटा, वो आएगा Q N by P Q, यहां से क्यू एन की वैल्यू आएगी बी साइन थीटा। सेम है, मैं करने लग रहा हूं, एक भी स्टेप रिपीट नहीं, मतलब चेंज नहीं होगा, यूं क्यों चीजें एज it चलेंगी। कॉस की वैल्यू, पी एन की वैल्यू निकाल दी, क्यू एन की वैल्यू निकाल दी। अब आप ट्रायंगल ले लो बड़े वाली, ट्रायंगल ले लो O N Q, triangle O N Q. तो ट्रायंगल ओ एन क्यू, इस ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगा दो, पाइथागोरस थ्योरम। तो उसके according O Q square is equal to O N square plus Q N square, O Q square is equal to O N square plus Q N square. इसमें वैल्यू भरूंगा मैं, तो उससे पहले मैं ओ एन को लिख लूं, तो O Q square is equal to O P plus P N का होल स्क्वायर प्लस क्यू एन का होल स्क्वायर। मैं कह रहा हूं चीज यूं क्यों रिपीट कर रहा हूं, इसके बाद तो आंसर भी सेम आना है। अब इनकी वैल्यू भर दूंगा, तो R square is equal to A plus B cos theta का whole square plus B sine theta का होल स्क्वायर। दिखाई दे रहा है भाई? तो यहां से R square is equal to A square plus B square cos square theta plus two A B cos theta plus two A B. तो यहां से मैं लिख रहा हूं R square is equal to A square plus B square plus two A B cos theta, और R is equal to under root A square plus B square plus two A B cos theta. तो यही आंसर कल आया था, यही आंसर आज आया है। तो R is equal to under root A square plus B square plus two A B cos theta, same answer आया। अब इसमें देखो, कल भी मैंने आर निकाला था, ये आर का मैग्नीट्यूड है, ये आर का मैग्नीट्यूड है, लेकिन कई बार आपको आर की डायरेक्शन भी बतानी होगी। कल मैंने आर की डायरेक्शन नहीं निकलवाई थी, कल मैंने केवल आर निकलवा के छोड़ दिया था। लेकिन देखो R is a vector, resultant क्या है, एक वेक्टर तो है, और जो भी वेक्टर होता है उसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों इंपॉर्टेंट होती हैं। वेक्टर में मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों ही इंपॉर्टेंट होती हैं। तो ये तो आपने आर का मैग्नीट्यूड निकाला, आपसे ये कह सकता भी आर की डायरेक्शन बताओ, आर की डायरेक्शन बताओ। तो अगर आपको आर की डायरेक्शन बतानी है ना, तो क्या तरीका है डायरेक्शन बताने का? देखो Vectors में डायरेक्शन कई हर जगह आएगी, कई जगह क्या लगभग जहां पर भी वेक्टर की बात आएगी डायरेक्शन की बात भी आ सकती है। तो भाई अगर डायरेक्शन आपको निकालनी है वेक्टर की, तो इसका मतलब आपको वेक्टर का एंगल निकालना होता है, वेक्टर का एंगल निकालना होता है। तो यहां जैसे आर की मेरे से डायरेक्शन पूछेगा, तो अगर मेरे से आर की डायरेक्शन पूछेगा तो मुझे आर का एंगल बताना है, या तो ए के साथ या बी के साथ। या तो मुझे आर का एंगल ए के साथ बताना है या आर का एंगल मुझे बी के साथ बताना है। थ्योरी में हम वो काम करते हैं जो डेरिवेशन आसान हो। तो मैं ऐसा करता हूं, मैं आर की डायरेक्शन बताना चाहता हूं तो मैं आर का एंगल बता देता हूं विद ए, ये एंगल बता देता हूं। ये कोई जरूरी नहीं है, ध्यान रखना कि ए के साथ ही बताना पड़े। मैं बता रहा हूं, मैं ए के साथ लूंगा, हो सकता है आपसे बी के साथ पूछ ले। तो अगर आप ए के साथ बता देंगे तो बी का भी आ जाएगा। तो किसी एक के साथ एंगल बता दो तो उससे उसकी आर की डायरेक्शन आ जाएगी। तो मैं ये एंगल बताऊंगा, मैं इसे कोई नाम रख लेता हूं। मान लो मैं इस एंगल का नाम बी, बीटा रख लेता हूं, let this angle is beta. तो मैंने इस एंगल का नाम बीटा रख लिया। तो अब मुझे बीटा निकालना है, आर का एंगल विद ए। अब देखो ये कैसे निकालूं भाई, उसके लिए आप क्या करो, ट्रायंगल ले लो, ट्रायंगल ओ एन क्यू, ये ट्रायंगल ले लो भाई ओ एन क्यू। मुझे बीटा निकालना है यहां से, ओ एन क्यू। ये ट्रायंगल मैं थोड़ा डार्क करके बना देता हूं समझाने के लिए, ताकि बच्चों को पता चले कौन से ट्रायंगल की बात हो रही है। ओ एन क्यू, तो ओ एन क्यू, ओ से एन क्यू और ये एक इधर, ये इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूं भाई मैं, ध्यान से देख लेना डायग्राम में। तो मैंने थोड़ी डार्क कर दी है, इस ट्रायंगल को मैं सोल्व करूंगा। अब ये जो आपकी ट्रायंगल बनी, इसमें से आप टेंजेंट बीटा निकालो, टेंजेंट बीटा, इसमें से टेंजेंट बीटा निकालो। अब टेंजेंट देखो, टेंजेंट क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस, तो क्यू एन परपेंडिकुलर है, बेस ओ एन है, क्यू एन परपेंडिकुलर है, बेस आपका ओ एन है। अब ये देखो, tangent beta can be written as Q N over O N. O N का मतलब OP plus PN, OP plus PN. अब इसमें मैं इसमें वैल्यू भरूंगा सारी, इसमें क्यू एन की वैल्यू, ओपी की वैल्यू, पीएन की वैल्यू, इसमें वैल्यूज पुट करूंगा भाई मैं सारी। तो इसमें अगर मैं वैल्यू भरूं तो टेंजेंट बीटा क्या आया मेरे पास, देखो आप, क्यू एन क्या आया था अपना, क्यू एन, क्यू एन आया था B sine theta, Q N क्या आया था, बी साइन थीटा, तो बी साइन थीटा भरो, बी साइन थीटा। ओपी क्या है, ए, ए भरो। पी एन क्या है, पी एन, पी एन है बी कॉस थीटा, तो plus B, B cos theta. तो ये आपके पास फार्मूला बन गया to calculate the angle of R, R का एंगल निकालने का फार्मूला बन गया भाई। इससे आप आर का एंगल निकाल सक, निकाल सकते हैं विद ए। तो ये आर का एंगल बता दिया, मतलब आपने आर की डायरेक्शन बता दी।
ठीक, तो एंगल आपने अगर आर का बता दिया तो इसका मतलब आपने आर की डायरेक्शन बता दी। क्लियर है मेरी बात? तो ये आप इसमें डिस्कस करके बता सकते हैं भाई आर की डायरेक्शन। अच्छा देखो, फिर कह रहा हूं मैं, क्लास के पेपर में जो सब्जेक्टिव पेपर होते हैं, जो आप स्कूल में पेपर देते हैं, उसमें ये पूरा करना होता है आपको, लास्ट तक का टेंजेंट बीटा निकालना होता है, चाहे Triangle Law हो चाहे Parallelogram Law हो, दोनों में टेंजेंट बीटा तक की वैल्यू निकालनी पड़ेगी आपको। कंपटीशन के लिए आईआईटी पीएमटी के लिए बात करो तो हमें फार्मूला ध्यान हो, डेरिवेशन का आइडिया हो, रट्टा ना मारना पड़े, ताकि हमें डेरिवेशन का आइडिया हो, रट्टा ना मारना पड़े, तो इसलिए मैंने डेरिवेशन पूरी करवा दी, समझ में आ जाएगी आपको, और फार्मूला जरूर याद कर लो क्वेश्चंस के लिए। लेकिन स्कूल की डेरिवेशन, स्कूल के पेपर में डेरिवेशन भी याद रखनी पड़ेगी आपने। तो अब ये देखो, ये आके रिजल्टेंट तो वही आया, कल भी अगर मैं एंगल निकालता तो यही एंगल बनता आपका। अब इन सबको मैं, इन सबको मैं यूज करके कुछ केसेस बताऊंगा आपको। अब, अब मैं एक दो केस लूंगा, एक तो केस तो कर लिए थे मैंने, अब इसका यूज करके मैं एक दो पॉइंट बताऊंगा भाई जो आगे बार बार यूज करने होते हैं कुछ क्वेश्चन को आसान करने के लिए, कुछ क्वेश्चन को आसान करने के लिए हमें कुछ रिजल्ट्स ध्यान रखने होते हैं, वो मैं डिस्कस करके बताऊंगा अभी आपको, वो थोड़ा ध्यान से सुन लेना भाई। जैसे मैंने कई बार बता रखा है, अभी हमें सब्जेक्ट को इस तरीके से उठाना है कि आगे दिक्कत ना आए, आगे दिक्कत ना आए, सब्जेक्ट इस तरीके से हमने स्टार्ट करके आगे बढ़ना होता है। तो वो कुछ पॉइंट बताऊंगा जो आगे यूज होते हैं। फिर ये आर था भाई, ये थीटा था, इसका नाम मैंने बीटा रखा था। अब इसके अंदर ए और बी के बारे में कुछ दिया होगा और हमें कहेगा भाई कि भाई आर की डायरेक्शन, are का मैग्नीट्यूड, ये सब कुछ चीजें, कुछ स्पेसिफिक केसेस होते हैं जो बार बार पूछे जाते हैं, वो मैं बताना चाह रहा हूं आपको। कुछ देखो तीन केस बताऊंगा अभी मैं, तीन पॉइंट, और ये तीन पॉइंट प्लस टू तक यूज होंगे। फिर ये तीन पॉइंट जो मैं बताऊंगा ना, ये प्लस टू तक यूज होंगे, अगर आपको ध्यान रह जाते हैं तो आपका काम आसान होता रहेगा क्वेश्चंस में। वो क्या है वो तीन पॉइंट सुनो, मैं एग्जांपल लेता हूं बेटा। जैसे मान लो दो Vectors के बीच का एंगल है 60 डिग्री, ध्यान से सुनना ये तीन पॉइंट्स मैं कह रहा हूं, ये क्वेश्चन को आसान करने के लिए प्लस टू तक यूज होंगे अगर ध्यान रह जाते हैं तो हमें। मान लो दो Vectors के बीच का एंगल है 60 डिग्री, लेट ए और बी दोनों का मैग्नीट्यूड इक्वल है, एंगल 60 डिग्री है और मैग्नीट्यूड दोनों का इक्वल है, तो रिजल्टेंट निकालो। पहले मैं रिजल्टेंट निकालता हूं, फिर मैं बीटा की बात करूंगा। रिजल्टेंट निकालता हूं, R A square plus B square plus two A B cos theta, इसमें वैल्यू भरो, ए और बी इक्वल है तो बी की जगह ए लिख लो, बी की जगह ए लिख लो या ए की जगह बी लिख लो, आपकी मर्जी है। मैं बी की जगह ए लिख लेता हूं, A square plus A square plus two A square cos sixty, cos sixty. मैंने बी और ए को इक्वल माना है, इक्वल हमेशा ना, ये एक, एक एग्जांपल है जो यूज होता है, इसलिए मैं ए और बी का केस इक्वल लेके चल रहा हूं एक बार।
यहां से देखो R is equal to under root three A square आएगा, ये cos sixty one by two cut जाएगा तो थ्री ए स्क्वायर आया, तो आर आ गया root three A, R root three आ गया। तो भाई ए और बी अगर इक्वल मैग्नीट्यूड के हैं, एक तो ये पॉइंट याद रखना है, ये काम आएगा बार बार, खासकर जब मैं ग्रेविटेशन पढ़ाऊंगा ना, ग्रेविटेशन, तब तो बहुत ही ज्यादा यूज होगा। अगर दो Vectors का मैग्नीट्यूड इक्वल है, एंगल 60 है, दो Vectors का मैग्नीट्यूड इक्वल है, एंगल 60 है, तो उनका रिजल्टेंट किसी एक वेक्टर से रूट थ्री टाइम्स होगा। दो Vectors के बीच में एंगल 60 हो, ए और बी इक्वल हो, तो उनका रिजल्टेंट किसी भी एक वेक्टर से रूट थ्री टाइम्स होगा। या तो रूट थ्री इंटू ए लिख लो या रूट थ्री इंटू बी लिख लो, क्योंकि ए और बी तो इक्वल है, रूट थ्री ए के साथ मल्टीप्लाई किया, बी के साथ मल्टीप्लाई किया, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये पॉइंट इस कंडीशन में, ये कंडीशन ध्यान रखनी होती है, मैं कह रहा हूं कई क्वेश्चन में डायरेक्ट यूज होती है रिजल्टेंट की। अभी आपको तो आइडिया नहीं है, लेकिन हमें पता है भी आगे चल के ये चीजें यूज होती है, तो इसलिए पहले बता रहा हूं। वहां भी रिपीट तो करांगे, लेकिन अगर अभी याद रह जाएगा तो और अच्छी बात होगी आपके लिए, काम आसान होगा, आप खुद लगा दोगे फिर। तो दो Vectors के बीच में थीटा 60 हो, ए और बी का मैग्नीट्यूड इक्वल हो, तो resultant will be root three times any of the vector. या तो आप लिख दो रूट थ्री ए या लिख दो रूट थ्री बी, बी के साथ भी लिख सकते हो, ए के साथ भी लिख सकते हो। और एक बात, ये तो बात हुई रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड। अब रिजल्टेंट के एंगल की और बात कर लूं एक बार, एक बार एंगल और निकाल देता हूं, इससे एंगल निकाल देता हूं। बेटा देखो इसमें बीटा था angle of R with A, angle of beta मतलब angle of R with A, इसमें वैल्यू भरकर देखो आप, बीटा और निकालो एक बार। मैं बी की जगह ए लिख रहा हूं, बी की जगह ए लिख रहा हूं, तो ए साइन 60 और A plus A cos 60, A sine 60 और A plus A cos 60। Solve करके देखो टेंजेंट बीटा, सोल्व करके देखो, आप खुद सोल्व करो भाई। नीचे और ऊपर ए तो कट जाएगा, नीचे और ऊपर ए कट जाएगा, साइन 60 होता है रूट थ्री बाई टू, ये होता वन बाई टू। देखो इसमें कितना आया, एक बार सोल्व करके देखो भाई आप खुद, मेरी इंतजार मत करो। रूट थ्री बाई थ्री, तो टेंजेंट बीटा आया वन बाई रूट थ्री, तो बीटा आया thirty degree, beta thirty degree. हाँ, तो बीटा थर्टी डिग्री आया। अब ये देखो इसमें अब काम की बात क्या है, काम की बात यह है कि भाई देखो ये एंगल थर्टी डिग्री आया, ये एंगल सिक्सटी था, ये एंगल थर्टी सिक्सटी था, ये एंगल थर्टी डिग्री आया। इसका मतलब क्या हुआ कि जो, जैसे मैं इसको एक बार समझाने के लिए बढ़ाऊं, जैसे ये ए है मान लो, ये बी है मान लो, ये रिजल्टेंट है, ये रिजल्टेंट है। तो ये एंगल 30 डिग्री आया ए के साथ। अगर ए के साथ एंगल 30 डिग्री आया, इसका मतलब बी के साथ भी 30 डिग्री आएगा। ए के साथ 30 डिग्री आया, इसका मतलब बी के साथ भी 30 डिग्री आया। अब ये देखो, अब ये इसमें देख लो, आर का एंगल 30 के ए के साथ, 30 बी के साथ। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जब भी दो Vectors, ये पॉइंट नोट करते जाना, जब भी दो Vectors के बीच का एंगल 60 है, ए और बी इक्वल है, ए और बी इक्वल है, तो रिजल्टेंट जितना एंगल ए के साथ बनाएगा उतना एंगल बी के साथ बनाएगा। 30 डिग्री ए के साथ बनाएगा तो 30 डिग्री ही बी के साथ भी बनाएगा, तो दोनों के साथ इक्वल एंगल आएगा, मतलब रिजल्टेंट बीच में आएगा, रिजल्टेंट बीच में आएगा। तो जब भी दो Vectors के बीच का एंगल 60 था, ए और बी इक्वल थे, तो रिजल्टेंट सेंटर में आया। हमेशा रिजल्टेंट सेंटर में आया ऐसा कोई जरूरी नहीं होता, रिजल्टेंट हमेशा बड़े वेक्टर के नजदीक आता है, रिजल्टेंट बड़े वेक्टर के नजदीक आता है, लेकिन यहां दोनों वेक्टर बराबर हैं तो सेंटर में आएगा। मैं क्या कह रहा हूं सुन लो ये बात, रिजल्टेंट बड़े वेक्टर के नजदीक आएगा, बट यहां दोनों वेक्टर इक्वल हैं तो रिजल्टेंट दोनों के बीच में आया। ये पॉइंट है जो काम का है, और केवल 30 डिग्री पे नहीं, अब मैं एग्जांपल लूंगा, 30 का लिया, मैं 90 का भी लूंगा, अभी 90 का भी लूंगा। 30 डिग्री पे जो जो बता रहा हूं वो या, याद कर लो, ये सब क्वेश्चंस हैं जो डायरेक्ट कहीं ना कहीं पूछे जाएंगे आपसे। इसके बाद 90 डिग्री वाला केस, 90 डिग्री वाला और सुनो, 90 डिग्री, मान लो Vectors के बीच का एंगल है 90 डिग्री, ए और बी इक्वल है, ए और बी इक्वल है, एंगल 90 डिग्री है, रिजल्टेंट निकालो, रिजल्टेंट निकालो। तो पहले तो रिजल्टेंट निकालते हैं भाई। R is equal to under root A square plus A square plus two A A cos 90। Cos 90 zero होता है, तो रिजल्टेंट क्या आया भाई, अंडर रूट टू ए स्क्वायर, तो रिजल्टेंट आया रूट टू ए, रिजल्टेंट आया रूट टू ए। इसका मतलब जब भी दो Vectors के बीच में एंगल 90 डिग्री हो, दो Vectors के बीच में एंगल 90 डिग्री हो और ए और बी का मैग्नीट्यूड इक्वल हो, कंडीशन समझना, कंडीशन के बगैर मत लगा देना कुछ भी, ए और बी का मैग्नीट्यूड इक्वल हो, एंगल 90 डिग्री हो, तो रिजल्टेंट किसी एक से रूट टू टाइम्स होगा, रिजल्टेंट किसी भी एक से रूट टू टाइम्स होगा। हाँ, किसी भी एक से रूट टू टाइम्स, या तो रूट टू ए कर देना या रूट टू बी कर दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ए और बी का मैग्नीट्यूड तो इक्वल है। अब मैं निकालता हूं रिजल्टेंट का एंगल, रिजल्टेंट का एंगल टेंजेंट बीटा से, टेंजेंट बीटा से, तो ए की जगह बी लिख रहा हूं मैं, ए साइन 90 और A plus A cos 90, cos 90 zero, तो tangent beta is equal to A by A, तो tangent beta is equal to 1, इसका मतलब beta is 45 degree, beta is equal to 45 degree.
अरे क्लियर क्या? बिल्कुल सही, beta is equal to 45 degree. इसका मतलब क्या हुआ? अब ये काम की बात क्या है अपनी, इसमें भी देखो, इसका मतलब ये देखो, ये मान लो ए वेक्टर है, ये मान लो ए वेक्टर है, ये मान लो बी वेक्टर है, ये था रिजल्टेंट, ये रिजल्टेंट, ये टोटल एंगल 90 डिग्री था, टोटल एंगल 90 डिग्री था, तो 45 इसके साथ, 45 इसके साथ, तो ए के साथ 45 तो बी के साथ भी 45, ए के साथ 45 तो बी के साथ भी 45। एक काम की बात लिख लो, देखो मैंने दो एंगल पे प्रूव कर दिया, 60 और 90 का एग्जांपल लिया मैंने और प्रूव कराया मैंने 60 और 90 पर। मैंने ये बताया कि देखो मैंने क्या बताया अभी तक, मैंने ये बताया दो वेक्टर अगर इक्वल मैग्नीट्यूड के हैं, अगर दो वेक्टर इक्वल मैग्नीट्यूड के हैं, अगर दो वेक्टर इक्वल मैग्नीट्यूड के, चाहे एंगल 60 हो चाहे 90 हो, रिजल्टेंट दोनों के बीच में आया, रिजल्टेंट दोनों के बीच में आया, जितना एंगल उसने ए के साथ बनाया उतना एंगल उसने बी के साथ बनाया, ये बात बोली मैंने। तो आगे से ये पॉइंट ध्यान कर लो, आगे से ये पॉइंट ध्यान कर लो कि अगर दो Vectors का मैग्नीट्यूड इक्वल है ना, अगर दो Vectors का मैग्नीट्यूड इक्वल है तो उन दोनों का जो, का जो रिजल्टेंट आएगा दोनों के बीच में आएगा, दोनों के बीच में आएगा। अगर दो Vectors का मैग्नीट्यूड इक्वल है, दो Vectors का मैग्नीट्यूड इक्वल है, उनके बीच में रिजल्टेंट आएगा, बिल्कुल मैग्नीट्यूड अगर उनका इक्वल है तो रिजल्टेंट जो है आधा, जैसे थीटा बाई टू एंगल इसके साथ बनाएगा तो थीटा बाई टू इसके साथ बनाएगा। अगर ए और बी का एंगल सॉरी मैग्नीट्यूड इक्वल है तो रिजल्टेंट हमेशा दोनों के सेंटर में आएगा, जितना एंगल वो ए के साथ बनाएगा उतना एंगल वो बी के साथ बनाएगा। अगर ए और बी का मैग्नीट्यूड इक्वल है, चाहे एंगल 60 हो, एंगल 90 हो, एंगल आपका 120 हो, एंगल 150 हो, एंगल 140 हो, कुछ हो चाहे, केवल एक, एक कंडीशन ध्यान दे लेनी है, जीरो और 180 पर नहीं बोलोगे बात ये, जीरो और 180 पर तो नहीं बोलोगे भाई, फिर तो जीरो और 180 पर तो अलग केस बन गया। जीरो और 180 के अलावा कोई एंगल हो, जीरो और 180 के अलावा लिख लो ये पॉइंट, जीरो और 180 के अलावा कोई भी एंगल हो, अगर ए और बी का मैग्नीट्यूड इक्वल है तो रिजल्टेंट दोनों के सेंटर में आएगा, जितना एंगल वो ए के साथ बनाएगा उतना ही एंगल वो बी के साथ बनाएगा, अगर ए और बी का मैग्नीट्यूड इक्वल है तो। दो बार मैंने एग्जांपल लेके समझा दिया, 30 और 60 और 90 पर। तो ये तो मैंने बताया भाई। देखो अब तीसरा एग्जांपल लेता हूं, मैं तीसरा एग्जांपल लेता हूं, मैं इस चीज को मैथमेटिकली भी प्रूव कर सकता हूं। मैं तीसरा एग्जांपल लेता हूं, लेट ए और बी इक्वल हैं, थीटा 120 डिग्री है, थीटा 120 डिग्री है, तो आर निकालो भाई, R, R is equal to under root A square plus A square plus two A B, A B की जगह ए लिख दूं भाई, बी की जगह ए, कॉस 120, कॉस 120। आप बता दोगे मुझे क्या होगा इसका आंसर? सबसे पहला काम है अपने ऊपर कॉन्फिडेंस, आप अपने आप को स्पेशल समझो कि you have to, you have the abilities, आप कर सकते हो, हर काम कर सकते हो, अपने पर विश्वास करा करो, जो तुम कर रहे हो सही कर रहे हो।
अरे भाई कॉस 120 होता है minus one by two, cos 120 minus one by two होता है, कहां फंस गए तुम लोग? कॉस 120 माइनस वन बाई टू, तो A square plus A square minus A square, cos 120 होता है माइनस वन बाई टू, ये कट जाएगा तो आर आएगा ए के बराबर, आर आएगा ए के बराबर। तो कॉस 120 निकालते तो माइनस साइन थर्टी आता वो, तो आर आता ए के बराबर, आर किसके बराबर आता है? ए के बराबर। कुछ बच्चों ने आंसर दे रखे हैं सही, तो are is equal to A और R is equal to B लिख दो, या तो ए के बराबर लिख दो या बी के बराबर लिख दो। और देखो जैसे इसका मतलब ये होगा कि ए अगर यहां है, बी यहां है, रिजल्टेंट यहां आएगा, 60 डिग्री एंगल ये बनेगा, 60 डिग्री ये बनेगा, रिजल्टेंट दोनों के बीच में आएगा, रिजल्टेंट दोनों के बीच में आएगा। और वहां अनन्या का ठीक था, अनन्या जैन का बिल्कुल सही था, मैंने देख लिया था। तो दोनों के बीच में आएगा, जितना एंगल ए के साथ बनेगा उतना ही एंगल बी के साथ बनेगा। अब ये तीन मैंने जो केस लिए ना, आप सोचोगे तीन ही क्यों लिए मैंने? बेटा तीन इसीलिए लिए, ये सबसे ज्यादा यूज होते हैं खासकर ग्रेविटेशन के चैप्टर में, फिर प्लस टू में इलेक्ट्रोस्टैटिक के चैप्टर में, ये बहुत काम के केसेस हैं, इसलिए मैंने बताया। तो तीन केस कौन से कौन से याद रखने हैं आपने, मैं दोबारा लिख रहा हूं, इनको नोट करके अलग से लिख लो, नोट करके अलग से लिख लो इनको। ये कौन सी चीज आपने तीन याद रखनी है। पहला केस अलग से लिख लेना, थीटा सिक्सटी, ए और बी इक्वल, तो आर होगा रूट थ्री ए के बराबर। Theta ninety, A B equal, R होगा रूट टू ए के बराबर। थीटा वन ट्वेंटी, ए और बी इक्वल, तो आर होगा किसी एक के बराबर। ये चीजें बॉक्स बना के लिख लो और बार बार रिवाइज करते रहना, कहीं भी जरूरत पड़े तो लगा देना ये चीजें। अरे यूज तो और भी होंगी लेकिन ये ज्यादा यूज होंगी इसलिए बता रहा हूं। हाँ हाँ, तो ये तीनों पॉइंट आपने याद रखना। तो कंडीशंस हैं, पर्टिकुलर कंडीशन बेस्ड, इसमें ए और बी इक्वल होना चाहिए और ये एंगल मैंने लिखी दिए हैं, तो इनको मैं कहीं पे डायरेक्ट यूज कर दूंगा फिर आगे चल के कि भी मैंने वेक्टर में ऐसा पढ़ाया था। और एग्जांपल लेता हूं मैं, और एग्जांपल लेता हूं। देखो <clears throat> एक छोटा सा, एक छोटा क्वेश्चन तुम करोगे, एक छोटा सा क्वेश्चन करोगे भाई तुम, एक बहुत छोटा क्वेश्चन तुम करोगे क्या? मुझे बताना एक बार आंसर, मुझे बताना, मैं देखता हूं कुछ कितने बच्चे आंसर निकालते हैं, देखते हैं भाई तुम कितने चीजें सीखे हो। बेटा एक वेक्टर है ए, मैग्नीट्यूड है दस यूनिट, एक वेक्टर है बी, मैग्नीट्यूड है दस यूनिट, एंगल ये है सिक्सटी, ये छोटा सा क्वेश्चन है, इसका आंसर बताओ मुझे। Find the magnitude of resultant. In vectors को आगे बढ़ाते हैं आप, इन Vectors को आगे बढ़ाते हैं, एंगल 60 डिग्री, एंगल 60 डिग्री, तो दोनों की वैल्यू बराबर, एंगल 60, तो रिजल्टेंट क्या होना चाहिए? रिजल्टेंट होना चाहिए रूट थ्री ए या रूट थ्री बी, तो टेन रूट थ्री ये आंसर आएगा, ten root three, ten root three answer आ जाता, टेन रूट थ्री। आसान सा तो क्वेश्चन था। एंगल 60 है, Vectors की वैल्यू बराबर है, तो टेन रूट थ्री आंसर आएगा, टेन रूट थ्री। इसमें था क्या? एक और एग्जांपल लेता हूं। ये एक वेक्टर है ए, इसका मैग्नीट्यूड है 50 यूनिट। ये वेक्टर है बी, इसका मैग्नीट्यूड है 50 यूनिट, ये एंगल है 60। इस दूसरे एग्जांपल का आंसर दो, दूसरे एग्जांपल का आंसर दो। ए और बी की वैल्यू 50 है, ए और बी की वैल्यू 50 है, तो बताइए what is the magnitude of resultant. आपने ये एंगल 60 मान लिया, इनका एंगल 60 नहीं है, एंगल 60 नहीं है, इसको आगे बढ़ाओ, इसको आगे बढ़ाओ, एंगल 120, एंगल 120 है, तो भाई रिजल्टेंट क्या आना था? 50 यूनिट। रिजल्टेंट क्या आना था? 50 यूनिट। चीजों को इतनी आसान मत मानो। आप देखो इसमें गलती आपने ये नहीं कि आपको आता नहीं, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं फिजिक्स में जो आपको आते हैं, लेकिन आप थोड़ा कंसंट्रेशन से काम नहीं करते, इसीलिए गलत होते हैं। मैं बच्चों से मैं गारंटी देता हूं कि फिजिक्स में ना कोई क्वेश्चन जब भी किसी भी कंपटीशन टेस्ट में जाओगे ना आप, जब मैं कोई टॉपिक पढ़ा दूंगा ना पूरा, तो आप क्वेश्चन छोड़ोगे नहीं, आपको सारे क्वेश्चन आएंगे, कोई कंसेप्ट ऐसा नहीं जो आपको नहीं आएगा। बट गलतियां फिर भी होती हैं। गलतियां ये नहीं कि आपको चीजें नहीं आती, गलतियां इसलिए होती हैं कि आप क्वेश्चन को पढ़ते वक्त ध्यान नहीं देते, बस। अगर तुम्हें कंसेप्ट नहीं आएगा ना किसी क्वेश्चन का तो वो तो मेरी कमी होगी, ऐसा हो नहीं सकता कि मैं कमी छोड़ूंगा, ना ना, ये पॉसिबल नहीं है, सारी चीज करवाऊंगा। बट गलतियां तुम करोगे फिर तो करोगे तो केवल इस कारण से कि तुमने उस क्वेश्चन को पढ़ते हुए ध्यान नहीं दिया कि क्या था। ये क्वेश्चन सबको आता था, कोई बड़ी नई बात नहीं पूछी मैंने, फिर भी बहुत सारे बच्चों ने गलत किया, बहुत सारे बच्चों ने गलत किया। ये पॉइंट ध्यान दिया करो, थोड़ा कंसंट्रेशन से काम करा करो, ऐसे नहीं काम चलेगा। तुम अच्छे बच्चे हो, मुझे पता है, दिमाग सब में बराबर होता है, गलतियां बस रिड्यूस करनी है आपने, अपनी गलतियां कम करनी है। और देखो अब मैं एक, एक दो एग्जांपल और लेता हूं, मैं, मैं इस पर न्यूमेरिकल्स करवा रहा हूं, जो एडिशन के न्यूमेरिकल्स करवा रहा हूं। देखो मान लीजिए ये कहता है दो Vectors का मैक्सिमम रिजल्टेंट, मान लो दो Vectors का मैक्सिमम रिजल्टेंट 40 यूनिट है। क्वेश्चन को सुनना, ये कहता है दो Vectors का मैक्सिमम, अगला, अगला क्वेश्चन करवा रहा हूं मैं, दो Vectors का मैक्सिमम रिजल्टेंट 40 यूनिट है और दो Vectors का मिनिमम रिजल्टेंट 10 यूनिट है। मैक्सिमम 40 है, मिनिमम 10 है। ये कहता है find the magnitude of two vectors, find the magnitude of two vectors, दो Vectors का मैग्नीट्यूड बताओ। अब क्वेश्चन स्टार्ट हो गए फिजिक्स के भाई, ध्यान रखना, अब आपका जो काम है ना वो बढ़ता जाएगा। तो मैक्सिमम 40 है, मिनिमम 10 है, दोनों Vectors के मैग्नीट्यूड बताना है। तो बेटा मैं क्या लिखूं, A plus B 40, A plus B 40, A minus B 10, A minus B 10, ये गिवन है इसका। अब कहता है ए और बी बताओ, तो बता दोगे, बिल्कुल आसान है, क्या कर, आप तो बिल्कुल आसान है, बिल्कुल बताओगे आप। टू ए फिफ्टी, तो ए हो गया 25 यूनिट, ए 25 यूनिट, तो किसी एक में भर दो, तो 25 plus B is equal to 40, तो बी हो गया 15 यूनिट, बी हो गया 15 यूनिट। तो ए और बी की वैल्यू पूछी थी इसने, ए और बी आ गए, बिल्कुल इस तरह के क्वेश्चन आप मिलेंगे आपको आज ही। अच्छा ये ध्यान रखना, आज अभी क्वेश्चन नहीं करने आप लोगों ने किसी बुक से, जब तक मैं कोई असाइनमेंट ना डालू ना, जब तक मैं कोई असाइनमेंट ना डालूं, आपने किसी बुक से वेक्टर के क्वेश्चन नहीं करने हैं, फंस जाओगे तुम, क्योंकि मैं असाइनमेंट जब डालूंगा जब मेरा टॉपिक पूरा होगा, जब तक टॉपिक पूरा नहीं होगा कोई बुक सोल्व नहीं होगी आपसे कभी भी। तो मैं एडिशन का अभी टॉपिक करवा रहा हूं आपको, मंडे को जो लेक्चर लगेगा ना, मंडे का जो लेक्चर लगेगा उस लेक्चर में जाके ये एडिशन का टॉपिक पूरा होगा, और फिर मंडे को मैं डालूंगा डीपीपी, पहले वो सोल्व करनी है फिर बुक सोल्व करनी है। तो अभी बुक से मत उठा लेना वेक्टर, अगर, अगर अभी आपसे बुक से उठा ली तो बहुत सारी चीजें नहीं निकलेंगी आपकी। तो अभी जैसे क्वेश्चन स्टार्ट किए मैंने, कुछ आज करवाऊंगा, कुछ मंडे को करवाऊंगा, फिर आपका टॉपिक पूरा हो जाएगा, मंडे को मैं असाइनमेंट डालूंगा, पहले मेरा असाइनमेंट करना फिर कोई बुक सोल्व करना, सब कुछ निकल जाएगा आपका एडिशन से रिलेटेड। तो ये हो गया। एक एग्जाम्पल और लेता हूं मैं इसका, एक और एग्जाम्पल लेता हूं, थोड़ा ध्यान से करना अगला एग्जाम्पल। ये कहता है भाई दो Vectors का मैक्सिमम रिजल्टेंट, दो Vectors का मैक्सिमम रिजल्टेंट मान लो 18 है, दो Vectors का मैक्सिमम रिजल्टेंट 18 है, मिनिमम रिजल्टेंट 6 है, दो Vectors का मैक्सिमम रिजल्टेंट 18 है, मिनिमम रिजल्टेंट 6 है। अब ये कह रहा है कि भाई अगर मान लो, अगर मान लो जो दो वेक्टर हैं उनका मैक्सिमम इतना आया, मिनिमम ये आया, अगर कहता कि उन Vectors को, अगर उन Vectors को 90 डिग्री पर लगाया जाए, अगर उन Vectors को 90 डिग्री पर लगाया जाए तो उनका रिजल्टेंट क्या आएगा? तो ये बताइए, जो वेक्टर, अगर जो दो वेक्टर हैं जिनका मैक्सिमम रिजल्टेंट 18 है, मिनिमम रिजल्टेंट 6 है, अगर उन Vectors को 90 डिग्री पर लगाया जाए, उन Vectors को 90 डिग्री पर लगाया जाए तो भाई उनका रिजल्टेंट क्या आएगा, उनका रिजल्टेंट क्या आएगा ये बताना आपको।
मिनिमम 6, मैक्सिमम 18, अगर उन Vectors को 90 डिग्री पर लगा दिया जाए तो रिजल्टेंट क्या बनेगा। अब इसका रिजल्टेंट बताओ, पहले तो ए और बी निकालो, ए और बी निकालो। ए प्लस बी 18, ए माइनस बी 6, इसे ए और बी निकालो तो टू ए चौबीस, तो ए हो गया 12, ए 12 तो बी हो जाएगा 6। लेकिन इसने ये आंसर नहीं पूछा, इसने पूछा कि अगर इन दोनों को 90 डिग्री पे लगा दिया जाए, इन दोनों को 90 डिग्री पे लगा दिया जाए तो रिजल्टेंट क्या होगा। तो अब क्या करना है, वेक्टर तो यही लेने हैं, एंगल 90 डिग्री लेना है, वेक्टर यही लेने हैं, एंगल 90 डिग्री लेना है। तो नया रिजल्टेंट पूछा इसने, तो अंडर रूट 90 डिग्री पर यह रिजल्टेंट का फॉर्मूला होता है 90 डिग्री पर, इसमें वैल्यू भरो तो R is equal to under root 12 का स्क्वायर प्लस 6 का स्क्वायर, इसको सोल्व कर दो, 12 का स्क्वायर प्लस 6 का स्क्वायर, इसको सोल्व कर दो। बच्चों ने आंसर बता रखा है, बच्चे कुछ कह रहे हैं सिक्स रूट फाइव ऐसा कुछ बता रहे हैं, कोई 13 बता रहा है, कोई 18 बता रहा है, देख लो क्या आएगा इसका। 144 प्लस 36, 144 प्लस 36, अंडर रूट 180, अंडर रूट 180 को तोड़कर देख लो क्या बनेगा। आर बना अंडर रूट 180, इसको मैं समझाने के लिए कर रहा हूं, 4 इंटू नाइन इंटू फाइव, देख लो एक बार तोड़ के। तो इसके अगर इसको सोल्व करूंगा तो आर क्या बनेगा, six root five, six root five ये बन जाएगा। रूट वन एट्टी भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, रूट वन एट्टी भी ठीक, ठीक है। तो ये आपका रहेगा। ओके बेटा, बाय बाय।